Hello friends, welcome to my channel Best Knowledge. Today is my topic B.SC Nursing 1st Year के लिए Anatomy and Physiology का ये previous question paper है जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरी चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जितना हो सके उतना ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिएगा। मैंने प्रीवियस वीडियो में आपके साथ नर्सिंग फाउंडेशन के टू question paper जो है रोहतक यूनिवर्सिटी के शेयर किए थे और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Anatomy and Physiology का previous question paper. ये हुआ है जनवरी 2019 का और ये रोहतक यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा का question paper है, right. B.SC Nursing 1st Year students. इसमें सबसे पहले जो टाइमिंग दिया है, इसमें जो दे रखा है थ्री आवर्स का दे रखा है, मैक्सिमम जो मार्क्स है सेवेंटी फाइव मार्क्स है, ठीक है। तो इसमें नोट दिया है attempt the questions and draw and table diagrams, table and graphs where required, attempt part one and second in separate answer book. आपको एक जो है Anatomy की अलग से सेपरेट आंसर बुक दी जाएगी। Then आपको physiology की भी एक सेपरेट बुक दी जाएगी जिसमें आपको फर्स्ट एंड सेकंड जो पार्ट है अलग-अलग में जो है आंसर शीट में करना होगा, क्लियर। और अगर किसी में आपसे डायग्राम भी पूछता है तो आपको जो है लेबल भी करना होगा, नीट एंड क्लीन होना चाहिए। अगर आप डायग्राम बनाते हैं तो आपको जो उसके फोर मार्क्स दिए जाएंगे। अगर आप नीट क्लीन बनाएंगे तभी आपको अच्छे से मार्क्स दिए जाएंगे, उसके बारे में एक्सप्लेन भी करना होगा, राइट। तो चलिए, इसमें पार्ट वन है Anatomy का। इसमें क्वेश्चन नंबर वन आता है डिस्क्राइब इन डिटेल, आपको इसमें करना है क्लासिफिकेशन ऑफ मसल्स, ये आपका फाइव मार्क्स का है। बी में है blood supply of long bone, ये आपका फोर मार्क्स का होगा। सी में है classification of synovial joint and with stable examples, ये आपका फोर मार्क्स का होगा। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर टू आता है draw a well label diagram of. इसमें जो क्वेश्चन है वन क्वेश्चन आपका फोर मार्क्स का है, आपको थ्री क्वेश्चन करेंगे तो आपको जो है ट्वेल्व मार्क्स दिए जाएंगे। तो ए में दिया है blood supply of the spinal cord, ये आपका फोर मार्क्स का होगा। बी में है किडनी एंड इंटरनल स्ट्रक्चर्स, ये आपका जो है फोर मार्क्स का होगा। इसमें सी में दिया है राइट आर्टेरियम, इसमें जो राइट आर्टियम है इसका भी आपको फोर मार्क्स का ये क्वेश्चन है, तो आपको इसमें जो है, अ, डायग्राम भी बनाना है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जब भी आप डायग्राम बनाएं सबसे पहले आपको डायग्राम बनाना है, उसके नीचे आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना होगा, ठीक है। उसके बारे में जो भी आपसे इसमें पूछा है तो आपको पूरा उसके बारे में अच्छे से एक्सप्लेन करना होगा। जो उसमें नीट एंड क्लीन होना चाहिए, जो डायग्राम बना रहे हैं उसके नीचे आपको उसका नेम भी लिखना होगा, कौन सा क्वेश्चन का कौन सा डायग्राम बना रहे हैं, ठीक है। कई बच्चे ऐसे होते हैं कि question paper का जो टाइमिंग देखते हैं कि उनको लगता है कि टाइमिंग कम है और दो जो है डायग्राम भी बना देते हैं लेकिन उसके नीचे लिखना भूल जाते हैं। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो इसके बाद जो नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर थ्री आता है राइट शॉर्ट नोट ऑन, ठीक है। इसमें आपको जो है फोर मार्क्स का वन क्वेश्चन है। इसमें जैसे ए में पूछा है मेंस्ट्रुअल साइकिल, ये आपका जो है फोर मार्क्स का क्वेश्चन है।
बी में है फंक्शंस ऑफ पिट्यूटरी ग्लैंड, ये भी आपका 4 मार्क्स का है। इसके बाद जो सी में आता है ब्रोंचोपल्मोनरी एंड सेगमेंट्स, ये आपका जो है 4 मार्क्स का है, टोटल आपका 12 मार्क्स का होगा। इसके बाद आता है पार्ट सेकंड आता है physiology, इसकी आपको एक अलग से आंसर शीट दी जाएगी जिसमें आपको जो है क्वेश्चन उसमें जो आंसर करने होंगे, ठीक है। Anatomy वाला जो पार्ट आपको जो, अ, आंसर शीट दी जाएगी उसमें आपको physiology के आंसर नहीं करने हैं, इसका अलग से दिया जाएगा। 2 आपको आंसर शीट दी जाएगी जिसमें आपको physiology then और Anatomy के अलग अलग से आपको पार्ट पे जो है क्वेश्चन करने होंगे। तो इसमें आता है क्वेश्चन नंबर 4 आता है राइट शॉर्ट नोट ऑन, ठीक है। ये आपका जो क्वेश्चन है न्यूरोमस्कुलर जंक्शन, ये आपका 5 मार्क्स का है। बी में आता है factor regulating and blood pressure, ये आपका 4 मार्क्स का होगा। इसके बाद जो सी में आता है रिफ्लेक्स आर्क, ये आपका 4 मार्क्स का है, यानी कि, अ, इंट्रा, अ, जो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन, ये आपका 5 मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है। इसके बाद जो 4 मार्क्स का होगा रिफ्लेक्स आर्क, ये भी आपका 4 मार्क्स का होगा। क्वेश्चन नंबर 5 आता है write the and concept in short with diagram. ये जो क्वेश्चन है आपको शॉर्ट क्वेश्चन जो कंसेप्ट है और विद इसमें आपको डायग्राम भी बनाना होगा, ठीक है। तो इसमें पूछा है क्वेश्चन नंबर 5 ए में पूछा है फंक्शंस ऑफ मिडल ईयर, आपको जो है, अ, फंक्शंस ऑफ मिडल ईयर के बारे में बताना है, उसका आपको जो है डायग्राम भी बनाना होगा, ठीक है। थोड़ी सी उसकी डेफिनेशन देखिए, डायग्राम बनाएँगे, उसका डायग्राम का जो है नेम जैसे मिडल ईयर है उसके बारे में लिखेंगे। Then उसके बाद आपको जो फंक्शंस ऑफ मिडल ईयर के बारे में एक्सप्लेन करना है। अगर आपको जो आपने डायग्राम बनाया है उसके बारे में अगर आपने कहीं से भी पढ़ा है, ठीक है, जरूरी नहीं कि आप बुक का ही इसमें जो है अच्छे से एक्सप्लेन करें। अगर आपने किसी भी बुक से पढ़ा है, चाहे आपने गूगल से पढ़ा है, चाहे आपने किसी भी बुक से पढ़ा है, वो आपको अगर लर्न है उसके बारे में तो आप वो भी लिख सकते हैं, ठीक है। जरूरी नहीं कि बुक्स का ही लिखे, नोट्स का ही लिखे, जो आपको कॉलेज वाले करवा रहे हैं वही लिखे, ऐसा नहीं है, ठीक है। इसके बाद जो बी में आता है ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट आता है, ये आपका जो होगा 4 मार्क्स का होगा। सी में आता है कोगुलेशन पाथवे, ये आपका 4 मार्क्स का होगा। क्वेश्चन नंबर 6 में है राइट फीचर्स ऑफ, इसमें आपको जो है क्या करना है, लैक्टेशन, ये आपका 4 मार्क्स का है। गॉइटर, ये आपका 4 मार्क्स का है। सी में है आयरन एंड डेफिशिएंसी एनीमिया, ये आपका 4 मार्क्स का है। क्लियर। तो यही है जो मैंने अभी आपके साथ क्वेश्चन शेयर किए हैं, एक बार आप इसे जरूर देख लीजिए, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल भी है। अगर मेरे चैनल पर कोई भी न्यू व्यूअर हैं, अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए या फिर आपको previous question paper चाहिए या फिर आपको जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी जो मटेरियल है आपको इसी चैनल में मिल जाएगा, यानी कि मेरे ही चैनल में, अ, सब चीज़ें अवेलेबल है। एक बार जाके उसे जरूर चेक करें क्योंकि आपके लिए काफ़ी ही हेल्पफुल है। आपको एक मैं एक तरीका बताती हूँ, अगर आपको Anatomy या physiology में कोई भी सब्जेक्ट है जो आपको टफ लगता है, आप सभी ही previous question paper उठाएँ, उनमें देखें कि कौन-कौन सी क्वेश्चन है जो बार-बार रिपीट हो रहे हैं, बार-बार उनके बारे में पूछा जा रहा है। हर एक ईयर्स के आपको जो है question paper देखने होंगे, ठीक है। मैंने सभी ही ईयर्स के आपके साथ जो है शेयर भी किए हैं।
एक बार देखें, उन्हें चेक करें, आपको जो लग रहा है कि ये बार बार क्वेश्चन आ रहा है, जैसे मेंस्ट्रुअल साइकिल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको देखना है कि ये क्वेश्चन बार बार आ रहा है तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उसको आप नोट कर लें एक डायरी में, और ये चाहे तो आप बुक में भी निशान लगा सकते हैं, ठीक है। उससे आपको थोड़ा सा याद भी रहेगा और जब आप बुक खोलेंगे तब भी आपको ध्यान में रहेगा कि ये टॉपिक आपको लर्न करना है। तो उसको आपको टॉपिक को एक रफ नोटबुक पर आपको जो है लिख लेना है, और जब आप उसे लर्न करें, जितने भी Previous question paper उठाएंगे उसमें देखते जाएं कौन कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं, उसे आप राइट डाउन करते जाएं। जब उसे लर्न करें तो अच्छे से ही करें, क्योंकि वो क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं और हर बार पूछे जाते हैं। तो ये आपका एक तरीका है अच्छे से याद करने का, ताकि आपको कोई भी टॉपिक है जो आए तो आप अच्छे से कर पाए, ठीक है। तो यही थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो please like share and subscribe जरूर कर लीजिएगा। जितना हो सके उतना ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिएगा। और मैं एक चीज़ बता देना चाहती हूँ, जितने भी स्टूडेंट्स हैं जीएनएम सेकेंड ईयर की, उनका जो मेडिकल सर्जन, सर्जिकल फर्स्ट सेकंड जो भी है, तो वो इम्पोर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक हैं वो मैं आपके साथ जो है, अ, कुछ टाइम के बाद ही शेयर करूँगी। अभी जो जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं, चाहे इम-, अ, जितने भी Previous question paper है वो अभी मैं शेयर करूँगी। And thank you so much.